आज हम सीखने वाले हैं आइदा और आइदा नहीं। ये बेसिक एक्सप्रेशन है Japanese language में। जब हम आ, सीखना शुरू करते हैं तो कुछ ऐसे एक्सप्रेशंस होते हैं जो कि हमें आ, थोड़ा कन्फ्यूजन होता है कि अगर इसमें नी पार्टिकल या ए पार्टिकल लगा दें या वा पार्टिकल लगा दें तो क्या फ़र्क हो जाता है। कभी-कभी होता है, कभी-कभी नहीं होता है। तो इस वीडियो में हम उसी तरह का एक एक्सप्रेशन सीखने वाले हैं जो कि बेसिक जापानीज़ का एक्सप्रेशन है, आइदा और आइदा नी में डिफरेंस। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। चलिए शुरू करते हैं। आइदा का मतलब होता है के दौरान। अब इसमें बहुत सारे एक्सप्रेशंस हैं, जैसे गाक्से नो आइदा दे क्रिकेट गा निंकी गारू। तो इसमें आइदा दे को हमने यूज़ किया अमंग, अमंग के तौर पे, यानी कि स्टूडेंट्स में क्रिकेट बहुत पॉपुलर है। तो चलिए अब देखते हैं आइदा। एक सिमिलर एग्जांपल अगर मैं आपको दूं तो आप डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि आइदा और आइदा नी में क्या फ़र्क होता है। तो ध्यान से सुनिए, कोदोमोगा नेतेरु आइदा सोजियो शिमाश्ता। कोदोमोगा नेतेरु आइदा सोजियो शिमाश्ता, यानी कि जब उस दौरान जब बच्चा सो रहा था मैंने सोजी करी, यानी कि क्लीनिंग, रूम की क्लीनिंग करी। अब हम इसको, इसी एग्जाम्पल को अगर आइदा नी के तौर पे देखें तो आपको डिफरेंस समझ आ जाएगा। तो ध्यान से सुनिए, कोदोमोगा नेतेरु आइदा नी देमवागा नारिमाश्ता। तो क्या फ़र्क निकला? सिर्फ आइदा का मतलब है कि उस दौरान, उस इंटरवल में जब बच्चा सो रहा था तो उस दौरान मैंने क्लीनिंग करी। लेकिन सेकंड जो एग्जाम्पल है, कोदोमोगा नेतेरु आइदा नी देमवागा नारिमाश्ता, इसका ये मतलब है पॉइंट ऑफ टाइम पर, यानी कि वही बात है ड्यूरेशन, जब बच्चा सो रहा था तो एक पॉइंट ऑफ टाइम पर देमवागा नारिमाश्ता, यानी कि फ़ोन बज गया। तो इस तरह से हम समझ सकते हैं कि आयदा का मतलब होता है ड्यूरेशन, उस ड्यूरेशन में हमने काम किया, और आयदा नी का मतलब होता है उस ड्यूरेशन में एक पॉइंट ऑफ टाइम पर। अगर अभी भी आपको नहीं समझ आया तो एक और एग्जाम्पल से देखते हैं।
ओके, सो आज हम सीखेंगे आयदा और आयदा नहीं, जो एन थ्री के बुम्पो पैटर्न्स हैं। बुम्पो होते हैं ग्रामर, सो ये एन थ्री के ग्रामर पैटर्न्स हैं। आज हम सीखेंगे आयदा और आयदा नहीं के बीच में क्या डिफरेंस होता है, हम कब आयदा लगा सकते हैं और कब आयदा नहीं लगा सकते हैं। सो डिफरेंस क्या होता है, बहुत ईजी है डिफरेंस इसका। आयदा होता है जब एक टाइम पीरियड और एक दूसरे टाइम पीरियड के बीच में, आयदा का मतलब आप के दौरान ले सकते हो, इस टाइम पीरियड और इस टाइम पीरियड के बीच में जब पूरा टाइम आप उस एक्शन को कर रहे होते हो या कोई सिचुएशन हो रही होती है, उस टाइम पे हम आयदा लगाते हैं। फॉर एग्जांपल नात्सुयासुमी नो आयदा होक्काइदो नी इमाशिता। सो जैसे नात्सुयासुमी लेट्स से हमारी स्टार्ट हो रही है फर्स्ट ऑफ जून से लेके थर्टीएथ ऑफ जून तक, तो उस पूरे टाइम आप होक्काइदो में थे। ऐसे ही आयदा नहीं क्या होता है, आयदा नहीं के बीच में एक एक्शन उसी टाइम में हो के ख़त्म हो जाता है, कोई एक्शन अकर होता है, कोई इंसिडेंट अकर होता है और उसी टाइम में ख़त्म भी हो जाता है। फॉर एग्जांपल नात्सुयासुमी नो आइदा नी हिक्कोशी शिमाशिता। नात्सुयासुमी फर्स्ट ऑफ जून से लेके थर्टीएथ ऑफ जून तक थी, बट उस टाइम पीरियड के बीच में मैंने हिक्कोशी किया और उसी टाइम पीरियड के बीच में मैंने हिक्कोशी को ख़त्म भी कर दिया, तो उस टाइम पे हम लगाएंगे हिक्कोशी शिमाशिता। जिससे समर वेकेशंस के दौरान मैंने अपनी शिफ्टिंग कर ली और समर वेकेशंस के दौरान मैं होक्काइदो में था, विच मीन्स पूरा टाइम ज़ुत्तो आई वाज इन होक्काइदो, मैं पूरा टाइम होक्काइदो में था। आई होप अब आपको थोड़ा सा डिफरेंस क्लियर हो गया होगा।
मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ समझ आया होगा और इसी तरह के basic expressions, uh, with chokai and dokkai यानी कि listening और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पैसेजेस के लिए आप जा सकते हैं nihongomax डॉट कॉम पर।